अमुलकी क्रीम है और स्चिक्स ऐसे दे रखिया माझ जाना है तो पैसे बापिस दिन के कितने परकट मनाते थे हो गया दिन के डाइसो तीन चीज़ है यह जी इनकी बिर्यानी इसका क्या कीमत बताए था पचास रुपए ऐसे ले ना ऐसे ले ना आ वही हो गया आपका चलता फिरता चाप स्टॉल चाप नवरतन कोर्मा पता नहीं क्या क्या भाई यह तावर तोड़ मेन्यू लग रहा है और सबसे उससे बढ़िया नाम यह होंग कॉंग होट बर्गर एंड चाप नाइस ब्रो नाइस अब यह आई वे हैं रोईनी में रोईन है यह सट 2 में कॉमेंट करना आपको पशंद कि मिरका पुसंद है आए दिका छाओं बढ़िया बंते वे हुए आप नाम कहा एपका हॉंग कॉंग और कैसे मतला होंग का कहा से अंदर चाप नाम लिया भी आपके वाला क्वेश का चाह और पर देगा से आप है और बिर्यानी पचास उचे के हाफ पचास उचे के हाफ तारी चीज़े खिलाएंगे आच एक सतीजी मजाएगा इस पैसे बापिस अच्छा तीक यह अलू का पैडी बना रहे है क्या अलू बर्ली क्या सड़ी कम करादी ओब शर्दी कतम कतम हो जा अच्छा ओ पिर तो चली कि अच्छा तो नहीं चलता मिलता है फिर जनता जब तक लेना चाहिए जल्दी बिख जाते हो ना नौ बज़े तो कहां मिलता है आठ बेडा तक आए बंदा तो मिले नसीव अब लगारे ओ बर्गर कितने अलगे पनीर वाड़ा भी होता है पनीर आलू और चाप तीन बर्गर बर्गर रहते हैं चाप रहते हैं काफी सारी चीजे रहती है किते सालों से बना रहे हैं आप अति यहीं पे बना लगाते हैं היא की एक अहिए दो 3-4-5-6-7-8-9-10-11 प्रोईनी हमारा इलाका हम जानते हैं खा चुका है महिया से काफी बार यह कुंसी बढ़ रहे हैं अच्छा बिर्यानी के साथ देते होगे अरे बाइसा मज़े मैं लगा रहे हो आप अच्छा आपकी ग्रेवी लगा रहे हो हमारी देशी चटनिया होगे बर्गर की तभी तो आफ ऐखते हैं अब आ जान ब्रें में जाद के वह दो घयां जाका आज मळेंग को अजमा किया जाएगी एब कर बदाना कहां से आया को आए देता निया को चाप बर्गर के मेरा अपना हुगए पहले शुरुआत से बेचरी हो तो खयाल कैसा है कि चाप को बर्गर में डाल के खिलाउंगा लोगों को अभी कभी मेरे दिल में खयाल आता है कि कुछ में बना दो कि बड़े आप रोमांचक टाइप के बंदेव हस्मुक टाइप के हो अच्छा असना यह बत असना मैंने से काम करना तो रोणा में मास्क लगाना तीन चीज़ है अच्छा कैसे उन्होंने बोला लोगों को लोगोंने साथ दिया हाँ हमारे अपने आप नहीं यह वाद बहुत पनीर पड़ा इसमें क्रीम पड़ रही है अग्रीम भी अमूल की डाले हैं और यह पड़ा चाट मसाला काफी तावर तोड़ मामला गचा तक तो इसको हाफ करके डाल दिया चाप बर्गर का हुग इसको परिए यह आलू वाला है अलग अभर जिसके शौक है जिसको जो शौक खाना है को आलू वाला झाता कोई कोई चाप आला खाता है बनाने में इतना बढ़िया मज़ा आता होगा दिन के कितने बरकर मना देते हो गया दिनके धाइसो और आट साल से बना रहे हूं बताओ भाई गणि गणित कलो कितने अबाइसाप मेरी गणित कमजोर है एक हमें भी खिला अच्छा जी उपर बीडालोगे पूरा क्रीम बीडालोगे इसका क्या कीमत बताया था पचास रुपे रेश्टराण में चले जाते हो पचास रुपे के नाम पर क्या मिलता बर्गर में कुछ नहीं मिलता अच्छा पेड़ बर जागा है बंदे का इस सालन पड़ा ये चाप की ग्रिवी पड़ी ये केचप पड़ा और ये बर्गर आ गया सतीज जी घिला रहे हैं जी हॉंग कॉंग चाप बर्गर आए इसको टेस्ट करते हैं पर एक फोटो निकालते हैं और फिर उसके बाद लिए उसके अंदर मिर्ची का सालन डाले चाप की ग्रेवी डाली है प्यास डाले टमाटा डाले पनीर डाले क्रीम डाली है और कुछ चीज डाली होगी तो मैं भूल गया कैसी जीब लप लप आई मजा रहा है आज तो हमारे कैमरामेन का भी बड़ा मन कर रहा गाने का मुह पहुत गंजा रहा है बर्गर जो भी गव मैसी होते हैं हाने में एकडम जूसी चाप का पीछा जो सालन डाले ना इतना टेस्टी है ना पाइसी होगे और क्रीम और जो बन एकडम फ्राय कर गया पर इसका ने जो मजा है ना एकडम निकल के खाने में हलका सा भी इससे फोटोस किचोगा नीचे से एकडम सागी हो जागा क्यूंकि बहुत आरी चटनी है तो इसको क्या करना आप में ऐसे निकालना ऐसे लेना ऐसे लेना आ हम सेक्टर साथ रोईनी डीवारा मार्किट पचास लिपेगा बर्गर पिछे हॉंग कांग चाव बर् अब्यानी आज आज बर्गरी अजय करें बहुत ते बहुत ते इस बाइए बहुत ते सालन जोड़ा तेज जालन जाले ना करें बिर्यानि की साठी की हफलेट है यह फ्ली है फूल है हाफ है 50 रुपेगी अच्छा पर डिसकाइब बीडियो के लिए और बिर्यानी इंकी बिर्यानी न्युट्रेला वाली वाली बिर्यानी उसको पर चाप का पीस आजाते हैं हर चीज नेंके तवे चाप पर बनती है मत उससे हर चीजका में आता है UP इसको भी चुपसे जाके हुरियेभा इसको क्यों कि उस पुलाओ इसको एक शिकना दिखने और में लूग शिवा नियुकर गणा वा शिडेया शिर्खनि Num JULus टेस्ट गर्म करम तेस्ट भाइन तैस्स अभगान चागन say लाइक का शोगन चोड़ा दिया ठादिया अब टेस्ट करते हैं गाइस यह देखो यह बिर्यानी है पुलाव है यह जो भी आपने वह देखा बरतन के अंदर पुलाव पड़ाव था बिर्यानी पड़िवी थी जो भी उसको कहना चाहो रही लाइची के मोटे-मोटे दाने ड सोचा होगा आज से 8 साल पहले कि चाप को तब तो लोगों को पता भी निता चाप होती गए चाप को बर्गर के अंदर डालके खिलाओंगा और ऐसी चल गए बाई यह इनका नाम नी समझागा है इनको होंग कॉंग कॉंग से क्या लेना देना पादान भाई पर क्या चाप ह यह रियलाइज हो है कि जो थोड़ा सा कम महंगा खाना और महंगे खाने में फरक्या होता है यही चाप अगर आप किसी ब्रैंड से खाऊगे उनका चाप का पीस जल्दी आप खालोगे मताब मुह में जल्दी घुल जागा और इसका मसाले इकदा मढ़िया मताब स्टीट सा वह लवली यह बिल्यानी है और मैं इसको चममच के साथ का रहा हूं क्योंकि अभी मेरे को और शूट करना घर पर होता ना तसली से आज से खाता है उसका मज़ा यह लगाता है जाज लेंगे बाई मैंने टो अज तक चार्प स्टिक्स काई भी इन यह था अ क्या है जब को लग रहा है उसी की नाम पर होंक कारे हैं वो तो फिल्कुली नॉन्वज जरी है ग्दी रोगला जालेत गाने सब अम रोवीनि को एक दा जांते हैं आंक वार्त कॊन बोलता रो तो भी रोणी टक्कर देगा दिल्ली के खाने को किताना बढ़िया खाना है आओ एक और बढ़िया चीज लेकर आते है चाप का पीस बढ़िया तगड़ा डाला या वह साथ में यह डाला है नुट्रा भी डाला है तो अजिश्या फिदिग्न बढ़िया और वह सथीज आपके नहीं कितने हश्मुक बढ़ बढ़िया उन्होंने ये तो चाप बर्गर सोया चाप रोल पनीटिका बर्गर तवा चाप कढ़ाई चाप काठी कबाब काठी कबाब काठी शोर बहुत मचाते हैं यार दिल्ली वाले ना रूनी वाले खासकत अरे इसमें बैड आडियो में मैं कुछ नहीं कर सकता मैंने माइक भी चेंज कर दिया अरे भाई कितना जाम हो रही है दिखो यह दिखो अरे मतला अब सबको गाड़िया यहीं से लेकर आनी है मैं तो वाक करते करते हैं वही हो गया अपका चलता फिरता चाप स्टॉल ना चाप नवरतन कोर्मा पता नहीं क्या क्या भाई यह काफी तावर तोड मेन्यू लग रहा है और सबसे उससे बढ़िया नाम यह हंग कॉंग सब्सक्राइब होता है यह अरे लो ना यह वैसी आप से मुलाकात नहीं हो पती तीन चार बार पिछली आया था मैं कभी खतम हो जाता है नोवजे कभी जल्दी नहीं हो पाता अपनी मर्ची से काम करते हैं और एक सो साथ रुपय में देखो कितना सारा खाला खाना खालिया और उसके अंदर से दो आइटम है यासी जो आज तक अभी खाई नहीं हो चाप बर्गर और चाप कबाब यह क्या कर रहा है आज विडियो शूट करें हम लोग संदे को आप देख रहे हो यही पर साही बाबा मंदेर है थास्टे को आजाओ साड़े साथ बिजे स्टॉक आउट यह देख सकतो में स्टिक चाप के पीस को काट के उसको मैरीनेट किया है फिर यह अलग चीज है क्या होता क्या यह अच्छ अच्छा जी चाप कबाब मसाला क्रीम आप पोकोड़े जाता लग रहा है हां चाप का पोकोड़ा रह गया बढ़िया यार मज़ा है सती जी आप से बात करके बर्गर खाके मज़ा गया वो तो स्टार्टिंग साही मज़ा गया है चलो के खाकर आते है कि अपना क्या अपना को जो निगाला है चलो खाकर आते हैं फिर बात करते हैं चाप बनाते है जो एक दम सिल्क की तरह सेटन की तरह चाप के पीस को ऐसे-स फोल्ड करते है मिरेको लग रहा हूँ इसके ऐसे छोटे-छोटे पीस बना रहे है नगेट सटाइब से बड़ी न पचास रुपे का था आफ डेट कॉंटिटी भी ठीक है भाई है ना वही ग्रेवी के साथ दिया रखा है सालन के साथ और साथ में ओपर क्रीम डाल रखी है अमुल की क्रीम है और स्चिक्स ऐसे दे रखी है कि एक दम ऐसे नहीं मलेशियन वाली फील आ रही है ऐसे सटे वाली है अजीव चीव दिना वाई यह जो कासे गड़ बार फील नहीं का रहे है वाई इसमें तीक भाई यह नहीं साब्सक्राइब कर टेस्ट अलग अलग होता है पर यह सालन बहुत तेस्ट किया यह ऐसी चीज ह अब बड़ी यूनीक चीज है वह बहुत आपको कटकर तकर दिया उसको फ्राइब कर दिया बिस्किली चाप का प्रोड़ा बन गया उसे बाद उपर मसाला डारा एक पीस ऐसे निकाला अब सारा मजाने इसको आएगा इसको ऐसे लेके नाइस ब्रो नाइस आज की वीडियो अब जाने वाली हो रही है बाई कुछ दो चार और एपीसोड शूट करेंगे डिली की सदी बताओ कब तक चलानी है बाई जब तक दिली में रहेगी सदी कि उसे थासे चिन्रा सीरीज साट्ड़ेटों को फंड वीडियो और सट्ड़ेगो दिली की सदी सद्यों में और गर प्हलेखोम सेड़ेगों ओनाट जर में एका दिरbalance है किुल और की वाली हिरले हम के सफेस्र आएपारिवेशी सदीरानी के सद्दिलेत दूनाट में पले ची खिलेते वाली है भीखलेते की साटाइ ट्रेलेते के साटालाट जीवापाररी है